Tip eight of using pandas like a pro. अक्सर औक़ात हम ये वाला काम करते हैं कि कोई भी डेटा होता है उसमें हम ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, उसको एक नए डेटा फ्रेम में के नाम से सेव कर देते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी अनोइंग होती है और बहुत सारे डेटा फ्रेम हमारे पास बन जाते हैं और हमें समझ नहीं आ रहा होता कि एग्जैक्टली कौन सा डेटा हमें किस वक्त इस्तेमाल करना है और हमने कौन सी चीज़ कहाँ पर की थी। इसलिए बेहतर ये है कि हम ये सारी चेंजेस एक ही कमांड में करें, उसको चेन के थ्रू। जैसे यहाँ पर मैंने तीन चेंजेस की हैं ईयर में, फिर मैंने उसको ग्रुप बाय भी किया है और मैंने डॉट ऑपरेटर के साथ उन सब चेंजेस को जोड़ दिया हुआ है। यानी कि मैंने यहाँ पर चेन कमांड के थ्रू वो सारी चेंजेस जो मैंने डेटा फ्रेम मुख्तलिफ बनाए हुए थे उसको फाइनल एक डेटा फ्रेम में सेव कर लिया है और उसको हम आराम से रन कर सकते हैं।